कहानी शुरू होती है हमारी मेन फीमेल लीड लियान से, जो कि अपनी नॉवेल के बेस्ट सेलर होने की खुशी में अपने फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट कर रही होती है। तभी उसके सेल फोन पर किसी की कॉल आती है, जिसे रिसीव करने के लिए वो एक साइड में जाने लगती है। तभी वो अचानक किसी से टकरा जाती है। नशे में होने की वजह से वो उसका फेस नहीं देख पाती और अचानक से बेहोश हो जाती है। इसके बाद जब उसे होश आता है तो वो अपने आप को उन्नीसवीं सदी के एक अजीब से दिखने वाले मार्केट में पाती है। वो अपना फोन निकालकर किसी को कॉल मिलाने लगती है। तभी कुछ लोग आकर उसे एक बोरी में भरकर ले जाते हैं और उसका फोन वहीं एक बेंच पर गिर जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सभी लोग उसे दुल्हन का जोड़ा पहनाकर जबरदस्ती एक व्हील चेयर पर मौजूद बंदे से उसकी शादी करवा देते हैं। फिर उसे उसी बंदे के कमरे में बंद करके वहां से चले जाते हैं। अब लियान को रियलाइज होता है कि उसकी जिस बंदे से शादी हुई है वो पहले से मरा हुआ है। वो डर के मारे दरवाजे को जोर जोर से पीटते हुए उसे खोलने की रिक्वेस्ट करने लगती है। बाहर खड़ा बंदा अपने आदमियों को ऑर्डर देता है कि वो इस कमरे को किसी भी हाल में सुबह तक ना खोलें। एक्चुअली ये बंदा किन फैमिली का सेकंड सन जैंग है और जिससे लियान की शादी हुई है वो किन फैमिली का थर्ड सन किन युआन है, जो कि लॉर्ड किन का एलिजिबल चाइल्ड है, जिसकी वजह से जैंग और उसकी मदर उससे नफरत करते हैं और नहीं चाहते कि उनकी प्रॉपर्टी से उसे कोई हिस्सा मिले। किन युआन की शादी सिंह फैमिली की डॉटर नियान सिंह से तय थी, पर नियान सिंह किन युआन जैसे अपाहिज बंदे से शादी करना नहीं चाहती थी। इस पर उसकी मदर किन फैमिली की मेड और जैंग के साथ मिलकर एक प्लान बनाती हैं, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने लियान को किडनैप करके किन युआन को मारकर उससे शादी करवाई थी, ताकि वो सुबह होने पर किन युआन के मर्डर का इल्जाम उस पर लगा सके। जैन लियान को उसी कमरे में बंद करके वहां से चला जाता है। लियान दरवाजा पीटती रह जाती है। तभी अचानक किन युआन की डेड बॉडी में कुछ हलचल होती है और उसकी बॉडी में दोबारा से जान आ जाती है। पर यह किन युआन नहीं होता, बल्कि किन युआन की बॉडी में शायद कोई मॉन्स्टर होता है। वो बाहर जाने के लिए परेशान हाल लियान को आवाज देता है, जिस पर लियान घबराकर पीछे देखती है और वो अपने सामने किन युआन को पाती है। वो डरकर उसे पूछती है कि क्या तुम अभी जिंदा हो? इस पर वो मॉन्स्टर कहता है कि जिसे तुम समझ रही हो वो मर चुका है, पर मैं अभी जिंदा हूँ। इतना कहकर वो अपने हाथ पर मौजूद जख्म को अपनी सरपेंट टंग से टच करता है तो वो जख्म तुरंत ठीक हो जाता है, जिसे देखकर लियान और भी डर जाती है। इसके बाद वो स्नेक मॉन्स्टर लियान को अपनी ओर खींचता है और कहता है कि तुम्हारी शादी जिससे हुई है वो मैं हूँ और मैं ही अब तुम्हारा हस्बैंड हूँ। इतना कहकर वो उसे फोर्सफुली किस करता है। नेक्स्ट सीन में लियान उसे नहला रही होती है। वो उसे बातों में लगाकर गर्म पानी लेने के बहाने बाहर जाती है और फिर वहां से भागने का रास्ता ढूंढने लगती है। तभी उसे एक खिड़की नजर आती है। वो उस खिड़की से निकलकर बाहर पहुंच जाती है। भागते भागते वो जैसे ही सड़क पर पहुंचती है उसे एक गाड़ी टक्कर मार देती है, जिसे वो बेहोश होकर गिर जाती है।
अब गाड़ी वाला बंदा उसे उठाकर अपने साथ अपने घर ले जाता है और वहाँ अपनी मेड से उसका ट्रीटमेंट करवाता है। यहाँ जब लियान को होश आता है तो वो घबरा कर उठ जाती है और पूछती है कि वो कहाँ है। इस पर वो बंदा उठकर उसके पास जाता है और उसे बताता है कि वो मार्शल चेन मुफान है और इस वक्त वो चेन मैंसन में है और अब उसे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो बिल्कुल सेफ़ है। तभी वहाँ चेन मुफान का असिस्टेंट आकर उसे कान में कुछ बताता है, जिसे सुनकर वो तुरंत वहाँ से चला जाता है। इसके बाद शाम होने पर जब सारे लोग उसके आसपास से हट जाते हैं तो लियान अपने रूम से बाहर निकलती है। मैंसन काफ़ी बड़ा होता है। वो देखती है कि एक तरफ़ कोई ओपेरा डांस कर रहा है। इस पर वो भी उस जगह जाकर ओपेरा डांस देखने लगती है। वहाँ एक टेबल पर कुछ एप्पल्स भी पड़े होते हैं, जिनमें से एक एप्पल को खाने के लिए उठाती है। तभी उसकी नज़र टेबल के पास बैठे एक गोल्डन मास्क वाले बंदे पर पड़ती है, जिसे देखकर वो सॉरी कहकर एप्पल रख देती है। पर वो दोबारा जब मास्क वाले बंदे को देखती है तो वो वहाँ नहीं होता। ये देखकर वो डर जाती है। तभी वहाँ एक आदमी आकर उसे अंदर जाने के लिए कहता है, वो अंदर जाती है तो वो आदमी रूम के अंदर सफ़ाई करता हुआ मौजूद होता है। ये देखकर वो डर जाती है कि इतनी जल्दी वो रूम में कैसे पहुँच गया। वो आदमी कहता है कि मैंने यहाँ की सफ़ाई कर दी है, अब आप आराम से सो जाइए। इतना कहकर वो वहाँ से चला जाता है। लियान जल्दी से रूम बंद करके बैठकर इस बारे में सोचने लगती है। तभी उसे अचानक से नींद आ जाती है। इतने में वहाँ दोबारा गोल्डन मास्क वाला बंदा प्रकट होता है और उसे बेड पर ले जाकर सुलाता है। यहाँ लियान एक ड्रीम देखती है, जहाँ वो गोल्डन मास्क वाले बंदे को देखती है, जिसने उसे ज़बरदस्ती पकड़ रखा होता है। वो उसे कहता है कि तुम अब मेरे पास से कहीं नहीं जा सकती। लियान नींद में घबरा जाती है। तभी वहाँ हम एक वाइट स्नेक की टेल को देखते हैं, जिसके बाद से वो मास्क वाला बंदा गायब हो जाता है और हमारा स्नेक मॉन्स्टर आ जाता है। वो लियान को लेकर दोबारा अपने घर आता है। यहाँ आकर लियान की नींद खुलती है तो वो घबराई हुई होती है। स्नेक मॉन्स्टर उसे बताता है कि तुम्हें एक इविल स्पिरिट ने अपने वश में किया था, पर तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तुम्हें बचा लिया है। इस पर लियान उसे थैंक्स बोलती है तो वो कहता है कि तुम्हें थैंक्स बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर अगर तुम ज़िंदा रहना चाहती हो तो तुम्हें हमेशा मेरे साथ रहना होगा। इतना कहकर वो उसे दोबारा फोर्सफुली किस करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग लियान उसे व्हील चेयर पर लेकर रूम से बाहर निकलती है तो घर के सभी सर्वेंट्स उसे ज़िंदा देखकर हैरान होते हैं। एक सर्वेंट जाकर ये बात जैंग को बताता है तो जैंग भी शॉक्ड होता है और वो याद करता है कि एक दिन पहले किस तरह उसने किन युआन को डरा धमकाकर उसे सुसाइड करने पर मजबूर किया था। इतने में उसके पास किन युआन लियान के साथ आ जाता है। किन युआन जैंग से कहता है कि कल मेरी शादी पर मुझे सिर्फ़ बड़े भाई ने ही गिफ्ट क्यों दिया, तुमने गिफ्ट क्यों नहीं दिया? इस पर जैंग उसे ज़िंदा देखकर डरते हुए कहता है कि कल मेरी तुमसे थोड़ी अनबन हो गई थी, इसीलिए मुझे गिफ्ट का ध्यान ही नहीं रहा।
उसकी ये बात सुनकर किन युवान उसे घुटनों के बल बैठकर माफ़ी मांगने को कहता है, जिस पर उसे मजबूरन डर के मारे उसे माफ़ी मांगनी पड़ती है। किन युवान उसे कहता है कि वो हेल से आया है, इसीलिए इस बार उसे कोई भी चालाकी नहीं कर पाएगा। ये सुनकर जैंग और भी डर जाता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और लियान बैठकर सारी बातों को ध्यान से सोच रही होती है। वो कहती है कि जब अब मैं इस जगह आ गई हूँ तो सबसे पहले मुझे यहाँ से निकलने के बारे में प्लान करना चाहिए। इसके लिए मुझे अपने फ़ोन को ढूंढना होगा। इसके बाद शाम होते ही वो एक बार फिर से उस मैंसन से चुपके चुपके भागने लगती है। इस बार उसे जैंग देख लेता है और उसका पीछा करने लगता है। तभी उसे कंधे पर कोई हाथ रखता है। वो मुड़कर देखता है तो पीछे कोई नहीं होता। तभी वो सामने देखता है तो सामने एक लेडी की आत्मा खड़ी होती है जो कि फ्लक्चुएट हो रही थी। ये देखकर जैंग डर कर बेहोश हो जाता है। तभी लियांग की नज़र भी उस लेडी पर पड़ती है और वो भी ज़ोर से चीख पड़ती है। तभी वहाँ हमारे स्नेक मॉन्स्टर आ जाता है और उसे ज़िंदा देखकर वो मिस्टीरियस लेडी की आत्मा हैरान होती है। वो उसे बताती है कि वो उसके मरने का सुनकर वहाँ आई थी। यहाँ फ्लैशबैक में हमें पता चलता है कि वो एक फॉक्स डीमन थी। उसका एक बेटा भी था जो कि हाफ़ ह्यूमन और हाफ़ फॉक्स था। यहाँ ये बात रिवील होती है कि जैंग ने उसे बहुत पहले भी मार डाला था और उसकी डेड बॉडी फॉक्स लेडी को मिली थी। उसी टाइम उसका बेटा काफ़ी बीमार था, जिसे सेव करने के लिए उसने अपनी फॉक्स स्केल की हेल्प से अपने बेटे की सोल को किन युआन की बॉडी में ट्रांसफ़र कर दिया था, पर ऐसा करते ही उसकी भी मौत हो गई थी। स्नेक डीमन उसे बताता है कि उसके बेटे को भी जैंग ने मार डाला है और वो लियांग के साथ भी यही करता, इसीलिए उसे लियांग को सेव करने के लिए हेल से आना पड़ा। उसकी बातें सुनकर फॉक्स डीमन लेडी को जाना पड़ता है और लियांग उसे हैरानी से देखने लगती है। इसके बाद वो उसे अंदर ले जाता है और उसे फिर से नहलाने के लिए कहता है। इस पर लियांग इनकार कर देती है तो वो उसे भी बात टब में खींच लेता है और कहता है कि अगर तुम ज़िंदा रहना चाहती हो तो तुम्हें मेरी बातें माननी चाहिए। इतना कहकर वो उसका हाथ काट लेता है और उसे कहता है कि इस मार्ग से मुझे हमेशा तुम्हारी लोकेशन के बारे में पता रहेगा और मैं तुम्हें सेव कर लूँगा, पर इसके बदले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। लियांग कहती है कि फिर तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। वो उससे अपना फ़ोन ढूँढने के लिए कहने का सोच रही थी। इसी के साथ ये पार्ट एंड होता है। शुरुआत में हम देखते हैं कि किन फैमिली के सारे लोग डिनर कर रहे होते हैं। तभी किन युआन जैंग के आगे से सारी डिशेस उठवा कर अपने आगे रखवा लेता है, जिस पर जैंग गुस्से से आग बबूला हो जाता है, पर किन युआन का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता। ये देखकर लॉर्ड किन हँसते हैं और किन युआन से कहते हैं कि लगता है कि अब तुम खुद को डिफेंड करना सीख गए हो। मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, इसीलिए आज से किन फैमिली की सारी ज़िम्मेदारी मैं तुम्हें सौंपता हूँ। उनकी ये बात सुनकर जैंग को और भी गुस्सा आता है। किन फैमिली की मेड जाकर ये बात लेडी सेंग को बताती है। इसे सुनकर वो भी भड़क उठती हैं और कहती है कि एक रात में ऐसा क्या हो गया जो कि अपाहिज बंदा तीर से तलवार बन गया।
जैंग उससे डरने लगा और लॉर्ड किन ने पूरी प्रॉपर्टी उसे सौंप दी। वो डिसाइड करती है कि वो खुद उससे मिलने जाएँगी। नेक्स्ट मॉर्निंग वो अपनी बेटी के साथ किन युआन से मिलने किन मैंसन पहुँचती हैं। वहाँ पहुंचकर वो किन युआन को बताती है कि शादी की रात ब्राइड एक्सचेंज हो गई थी। जो लड़की तुम्हारी बीवी बनकर आई है वो एक फ्रॉड लड़की है जो तुम्हें धोखा दे रही है। इस पर किन युआन लियान से पूछता है कि क्या तुमने मुझसे झूठ बोला है? लियान कहती है कि मैं ऐसा क्यों करूँगी। इस पर किन युआन लेडी सिंह के एक सर्वेंट को चाकू फेंक कर मारता है। इस पर दोनों माँ बेटी डर के मारे कोने में जा खड़ी होती हैं। किन युआन कहता है कि मुझे झूठ से सख्त नफरत है, जब भी कोई मेरे सामने झूठ बोलता है तो मेरा दिमाग घूम जाता है और उसे मैं बिल्कुल नहीं छोड़ता। वो दोनों माँ बेटी और मेड से लियान की तरफ इशारा करके पूछता है कि ये कौन है। इस पर तीनों डर के मारे एक साथ कहती है कि ये तुम्हारी वाइफ है। ये सब देखकर लियान को बड़ा मजा आता है। नेक्स्ट सीन में किन फैमिली का सबसे बड़ा बेटा किनजी किन युआन से मिलने आता है, जो कि एक मिलिट्री ऑफिसर था। यहाँ जैक भी मौजूद होता है। किन युआन अपने दोनों भाइयों के साथ एक गन गेम खेलता है, जिसमें जब वो अपने और एल्डर ब्रदर की तरफ गन पॉइंट करके शूट करता है तो गोली नहीं चलती, और जब वो जैंग की तरफ गन पॉइंट करके शूट करता है तो गोली चल जाती है। पर जैंग टाइम पर किन युआन की गन को हटा देता है, जिससे उसकी जान तो बच जाती है, पर वो बिल्कुल बौखला जाता है। एल्डर ब्रदर ये देखकर मुस्कुराते हैं क्योंकि उन्होंने हमेशा किन युआन को जैंग के हाथों बुली होते देखा था। ये पहली बार था जब किन युआन उल्टा जैंग को डरा रहा था। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है जहां लियान और किन युआन अपने रूम में होते हैं। लियान उससे पूछती है कि तुम कौन हो? किन युआन कहता है कि मैं कौन हूँ ये बात मैटर नहीं करती, तुम बस ये जान लो कि मैं रियल किन युआन नहीं हूँ और ना ही तुम किन युआन की बीवी हो, इसीलिए तुम बस ये समझ लो कि हम दोनों बस एक दूसरे के लिए ही बने हैं। इस पर लियान उसे उंगली दिखाते हुए कहती है कि अच्छा अगर ऐसी बात है तो फिर तुम मेरे फोन को ढूंढने में मेरी हेल्प करो, वरना मैं सबको बता दूंगी कि तुम रियल किन युआन नहीं हो। इस पर वो उसे अपनी ओर खींचता है और कहता है कि मुझे कोई उंगली दिखाए तो मुझे बहुत गुस्सा आता है, पर तुम मेरे लवर हो इसीलिए मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ। इतने में वहाँ किन युआन का असिस्टेंट आ जाता है और उसे बताता है कि एल्डर ब्रदर ने घर में एक पार्टी रखी है जिसमें चेन फैमिली के लोग भी आने वाले हैं। ये सुनकर किन युआन को सोचने लगता है। नेक्स्ट सीन में वो लियान के साथ पार्टी में जाता है। यहाँ लेडी सिंह भी अपनी बेटी के साथ मौजूद होती हैं। लेडी सिंह अपनी बेटी की यहाँ बढ़ा चढ़ाकर तारीफें कर रही होती हैं, जिस पर किन युआन माँ बेटी को सबक सिखाने के लिए नियान सिंह को वाइन पीने के लिए ऑफर करता है। नियान सिंह अपनी माँ के कहने पर जाकर वाइन पीने लगती है। ये देखकर हमारी लियान जेलस फील करती है और नियान सिंह के आगे से उठाकर बची हुई सारी वाइन पीकर वहां से दूर चली जाती है।
एक वाइन के काउंटर पर पहुंचकर वो गुस्से में और भी ज्यादा ड्रिंक करने लगती है। तभी एक ब्रोकली जैसा दिखने वाला बंदा वहां आता है और उसे छेड़ने लगता है, तो लियान उसे एक जोरदार थप्पड़ जड़ देती है। ये देखकर किन युआन को बड़ा मजा आता है, पर तभी वो बंदा भी लियान को मारने के लिए अपना हाथ उठाता है, पर तभी वहाँ चेंग मुफान आ जाता है और लियान को अपने साथ लेकर चला जाता है। लियान जो कि किन युआन पर काफी गुस्सा थी, वो भी उसके साथ चली जाती है। उसे जाता हुआ किन युआन भी देखता है। ज्यादा ड्रिंक पीने की वजह से नियान सिंह भी नशे में आकर गिरने लगती है, पर किन युआन उसे संभालता नहीं। वो कहता है कि चाहे तुम कितनी भी साजिश कर लो, पर तुम अब किन फैमिली में शामिल नहीं हो पाओगी। इधर रास्ते में चेन मुफान लियान के साथ बदतमीजी करने लगता है, तो लियान उसे भी एक थप्पड़ जड़कर कार से उतर जाती है और वापस किन मैंसन चली जाती है। इधर किन युआन चेन मुफान के बड़े भाई के पास जाता है और उसके सामने उसका बैंक खरीदने का ऑफर करता है। चेन लियोंग अपने बैंक की कीमत पाँच मिलियन बताता है, जिसे देने के लिए किन युआन एग्री हो जाता है। तो चेन लियोंग उसके लाए हुए पेपर्स पर सिग्नेचर कर देता है। सिग्नेचर हो जाने के बाद किन युआन उसे बताता है कि मेरे पास कैश नहीं है। इस पर चेन लियोंग लाइक मेरा बैंक खरीदने क्या तुम अपना मुंह लेकर आए थे? किन युआन उसे बताता है कि तुम्हारा भाई मेरे घर से एक लड़की लेकर गया है, पाँच मिलियन के बदले अगर तुम उसे शादी करना चाहते हो तो ठीक है, वरना मैं पुलिस को बुलाता हूँ। ये सुनकर चेन लियोंग तुरंत मान जाता है और जल्दी जल्दी घर जाकर शादी की तैयारियां करने लगता है। चेन मुफान को जब इस बारे में पता चलता है तो वो भी हैरान रह जाता है, क्योंकि वो भी लियान को पसंद करने लगा था। इधर घर पहुंचकर किन युआन लियान को डरा धमकाकर एक बार फिर से ब्राइडल ड्रेस में चेन लियोंग के मैंसन भेज देता है। इधर चेन मुफान कुछ टोना टोटका करके अपनी फैमिली के घोस्ट को बुलाता है, जो कि ऑब्वियसली गोल्डन मास्क वाला बंदा होता है। वो उसे हेल्प मांगता है, पर मास्क वाला बंदा उसे लात मारकर ये कहकर भगा देता है कि चार एप्पल्स रखकर और चार अगरबत्तियां जलाकर तुम सभी मुझे अपना नौकर नहीं बना सकते। ये सुनकर बेचारा चेन मुफान डर के मारे वहां से भाग जाता है। इधर चेन लियोंग अपने ब्राइडल रूम में लियान के पास आता है और लियान का घूंघट हटाकर मेज पर पड़ी वाइन पीता है। वाइन को पीते ही वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। इस मौके का फायदा उठाकर लियान वहां से भागने की कोशिश करती है, पर जैसे ही वो दरवाजा खोलती है उसे सामने किन युआन खड़ा नजर आता है, जिसे देखकर वो डर जाती है। किन युआन उसे वापस से बेड पर ले जाता है। लियान उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो? वो उसे बताता है कि मार्शल चेन ली योंग को वॉर के दौरान एक एंशिएंट टॉम मिला था, जहां से वो कुछ चीजें अपने साथ ले आया है जो कि काफी प्रीशियस है, मुझे बस वो चाहिए। इतना कहकर वो उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है, तो लियान उसे खुद से दूर करती है। इस पर वो लियान को उसका फोन दिखाता है और कहता है कि बाहर बहुत से लोग मौजूद हैं, तुम यहाँ से नहीं भाग पाओगी। इतना कहकर वो लियान के साथ इंटीमेट होता है, जिसकी रिकॉर्डिंग भी वो लियान के फोन में कर लेता है।
बाहर खड़ा चेन मुफान ये समझता है कि लियान के साथ उसका भाई है। ये सोचकर वो काफ़ी ज़्यादा जेलस फील करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग वो चेन ली से मिलने जाता है और बातों ही बातों में वो उसे मार डालता है। इधर लियान किन युआन के कहने पर टॉम से लाए प्रीसियस आइटम्स को ढूंढ रही होती है। तभी उसे एक रूम नज़र आता है। वो उसके अंदर जाने लगती है। तभी वहाँ गोल्डन मास्क वाला बंदा आता है और उसे पकड़ लेता है। लियान उसका मास्क हटाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाती है, पर वो उसका हाथ पकड़कर अपने दिल पर रख देता है, जिसे लियान जल्दी से हटा लेती है। इस पर वो उस रूम के डोर को ओपन करके वहाँ से चला जाता है। यही ये पार्ट एंड होता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि लियान रूम के अंदर जाती है, जहाँ उसे एक मास्क मिलता है, जिस पर एक तिलिस्म लगा होता है। यहाँ हम एक फ्लैशबैक देखते हैं, जिसमें वॉर के दौरान मार्शल चेन लियांग एक एंशिएंट टॉम में जाते हैं, जो कि तिलिस्म से सील की हुई एक ज़ॉम्बी की होती है। चेन लियांग को लगता है कि शायद उस जगह उन्हें बहुत सारा खजाना मिल जाएगा, जिस पर वो बेध्यानी में ज़ॉम्बी के सर पर लगा तिलिस्म हटा देते हैं, जिससे ज़ॉम्बी मास्टर जाग उठता है और इनविजिबल होकर उन पर हमला करने लगता है। इस पर वो पास ही पड़ी एक हेयर पिन उठाकर उससे अपना बचाव करता है। इस पर ज़ॉम्बी मॉन्स्टर उन पर हमला करना बंद कर देता है। ये देखकर चेन लियांग समझ जाता है कि वो उस हेयर पिन से उस ज़ॉम्बी मॉन्स्टर को कंट्रोल कर सकता है। इस पर वो उस हेयर पिन और गोल्डन मास्क को लेकर अपने घर आ जाता है और एक सीक्रेट रूम में रख देता है। इसके बाद स्टोरी फिर से प्रेजेंट में आती है। लियान को किसी के आने की आहट सुनाई देती है। इस पर वो गोल्डन मास्क को वहीं पर रखकर भागती हुई दोबारा अपने कमरे में जाती है। तभी चेन मुफान दरवाजे पर आकर उसे चेन लियांग के मरने की खबर सुनाता है। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग चेन लियांग का फ्यूनरल हो रहा होता है। तभी चेन मुफान लियान को एक कमरे में ले जाकर उसे फोर्सफुली शादी के लिए प्रपोज करता है। वो कहता है कि अब तो मेरा भाई मर चुका है, तुम अब तो मुझसे शादी कर सकती हो। तभी अचानक लियान का फ़ोन ज़मीन पर गिरता है, जिसमें किन युआन की बनाई हुई वीडियो चल रही होती है, जिसे देखकर चेन मुफान को गुस्सा आता है और वो लियान को चेन लियांग के कॉफिन में ज़िंदा ही डालकर बंद करवा देता है। इतने में वहाँ किन युआन भी अपने कुछ लोगों के साथ आ जाता है और सभी को चेन लियांग के साइन किए पेपर्स दिखाता है। यहाँ ये रिवील होता है कि जिन पेपर्स पर चेन लियांग ने साइन किया था, वो कोई बैंक खरीदने के पेपर्स नहीं थे, बल्कि उन पेपर्स पर यह लिखा था कि वो लियान से शादी करने के बदले किन युआन को फाइव मिलियन देगा। ये देखकर चेन मुफान हक्का बक्का रह जाता है। किन युआन अपने आदमियों की ओर इशारा करता है। वो लोग अंदर जाकर सारे पैसे ले आते हैं। तभी किन युआन का असिस्टेंट उसे बताता है कि पैसे तो हमें मिल गए हैं, पर मालकिन कहीं भी नज़र नहीं आ रही। इस पर चेन मुफान हंसता है और कहता है कि चाहे तुम जो कुछ भी कर लो, पर तुम अब उसे कभी भी नहीं ढूंढ पाओगे। इस पर किन युआन उसे वहीं पर गोली मार देता है, जिससे वो जख्मी हो जाता है इधर कॉफिन के अंदर लियान के हाथ पर एक स्नेक मार्क साइन करता है। तभी वो चेन लियांग के कपड़ों के अंदर भी एक लाल रोशनी देखती है। वो उसे चेक करती है तो उसे जॉम्बी मॉन्स्टर को कंट्रोल करने वाला हेयर पिन मिल जाता है। तभी वहाँ जोरों की आंधी चलती है और हमारा जॉम्बी मॉन्स्टर आकर उस कॉफिन को ओपन करता है और लियान को वहाँ से निकालता है। अब जबकि जॉम्बी मॉन्स्टर बिल्कुल स्नेक डीमन की तरह दिख रहा होता है तो लियान उसे अपना स्नेक डीमन ही समझती है और उसे किस करती है। वो कहती है कि मुझे पता था कि तुम मुझे बचाने ज़रूर आओगे। यहाँ वो दोनों इंटीमेट होते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और आधी रात को लियान की नींद खुलती है तो वो देखती है कि वो बिल्कुल अकेली है, वहाँ कोई भी नहीं है। इस पर वो घबराकर वहाँ से जाने लगती है। तभी वो देखती है कि कुछ लोग अपने साथ एक दुल्हन की डोली लेकर जा रहे होते हैं। ये देखकर वो सोचती है कि रात के इस पहर ये लोग दुल्हन लेकर कहाँ जा रहे हैं। तभी वो लोग भी उसे देख लेते हैं और उसे दौड़ाने लगते हैं। भागते भागते वो एक जगह जाकर रुक जाती है और सोचती है कि अब तो मेरा काम तमाम हो ही जाएगा। पर तभी उसे ढूंढते ढूंढते किन युआन का असिस्टेंट आ जाता है और उसे लेकर किन युआन के पास पहुंचता है। यहाँ पहुंचकर लियान उसे हेयर पिन देती है, इसे वो अपने सर में घुसा लेता है। ये देखकर लियान डरकर वहां से भागने लगती है तो वो उसे अपने सरपेंट पावर से रोक लेता है। वो उसे कहता है कि तुम मेरी वाइफ हो और मैं तुम्हें कहीं भी नहीं जाने दूंगा। लियान कहती है कि मैं दूसरी दुनिया से आई हूँ और मैं अब अपने घर जाना चाहती हूँ। स्नेक डीमन कहता है कि मैं अभी हिल से आया हूँ, मुझे तुमसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लियान फिर भी एग्री नहीं होती। इस पर स्नेक डीमन को गुस्सा आता है और वो कहता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हें कोई और प्रोटेक्ट करने वाला मिल गया है। लियान उसे खुद को छुड़ाने की कोशिश करती है। इसी छीना झपटी में एक प्याली गिरकर टूट जाती है। इसके बाद लियान का हाथ फिसलता है और वो उस प्याली के टुकड़ों पर गिरने वाली होती है तो स्नेक डीमन उसे सेव कर लेता है, पर प्याली के टुकड़े उसके बैग पर गड़ जाते हैं। नेक्स्ट सीन में लियान उसके बैग से टुकड़े निकाल रही होती है। वो देखती है कि टुकड़ों के निकलते ही उसके जख्म भी तुरंत ठीक हो जा रहे होते हैं। इस पर वो हैरान होती है। तो स्नेक डीमन उसे बताता है कि उसकी बॉडी ग्रीन लोटस से बनी हुई है, इसीलिए उसके जख्म बहुत जल्दी भर जाते हैं। इस पर लियान उससे पूछती है कि फिर तुम्हारे पैर अभी तक ठीक क्यों नहीं हुए? तो वो उसे बताता है कि किन युआन के पैरों पर जिंग ने कार चढ़ाकर उसे जानबूझकर अपाहिज बनाया था, इसीलिए मुझे खुद को अपाहिज प्रिटेंड करना पड़ रहा है। मेरे पैर तो बिल्कुल ठीक हैं। इसके बाद वो दोनों ब्रेकफास्ट के लिए जाते हैं, जहां फैमिली के सारे लोग मौजूद होते हैं। यहाँ जैंग की मदर लियान को देखकर उसे खूब खरी खोटी सुनाती हैं, क्योंकि वो दूसरे बंदे से शादी करके दोबारा उनके घर आई थी। इस पर लियान उन्हें एक थप्पड़ जड़ देती है। तो वो जैंग से कहती है कि तुम बैठे बैठे मेरा मुंह क्या देख रहे हो, इस लड़की को यहाँ से निकालो। इस पर जैंग उठता है तो किन युवान का असिस्टेंट उसे पकड़ लेता है और किन युवान यानी कि स्नेक डीमन उसकी ओर गन पॉइंट करता है और उसे घुटनों के बल बैठकर माफ़ी मांगने को कहता है। तो मजबूरन जैंग को ऐसा करना पड़ता है। इधर लेडी सिंह किन युवान को फंसाने के लिए एक प्लान बनाती हैं, जिसके अकॉर्डिंग वो एक पार्टी ऑर्गेनाइज करती हैं, जिसमें उन्होंने किन युवान और लियान को भी बुलाया होता है। यहाँ पहुंचकर लियान किन युवान को डांस करने के लिए कहती है तो किन युवान उसके साथ डांस करने लगता है। इधर लेडी सिंह एक टी पॉट में मौजूद टी में कुछ मिलाती हैं, जिसे जैंग देख लेता है। फिर उनके जाने के बाद वो उस टी पॉट को चेक करता है तो उसमें बेहोशी की दवा होती है। ये देखकर उसके दिमाग में भी एक प्लान आता है। इधर किन युवान और लियान को एक साथ देखकर नियान सिंह काफ़ी ज़्यादा जेलस फील कर रही होती है। तभी लियान किन युवान से बाथरूम जाने का बोलकर वहाँ से चली जाती है। इतने में लेडी सिंह अपनी बेटी को बुलाकर अपने साथ ले जाती हैं और उसे वही टी पिलाती हैं जिसमें उन्होंने बेहोशी की दवा मिलाई थी। उसे पीते ही नियान सिंह बेहोश हो जाती है, जिस पर लेडी सिंह उसे बेड पर लिटा देती हैं और कहती हैं कि किन फैमिली में एंटर करने के लिए तुम्हारे पास बस यही एक तरीका है। इधर लियान बाथरूम से वापस आ रही होती है, तभी जेंग आकर उससे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, किन युवान तुम्हारा उधर इंतज़ार कर रहा है। इतना कहकर वो उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। इधर किन युवान लियान को ढूंढते ढूंढते नियान सिंह के रूम में आ जाता है और वहाँ का सारा नज़ारा देखकर उसे सारी बातें समझ आ जाती हैं। इधर जेंग लियान को एक कमरे में ले जाता है और कहता है कि किन युवान अभी तो यहीं था, पता नहीं कहाँ चला गया। फिर वो उसे टी पीने के लिए देता है, जिसमें उसने भी बेहोशी की दवा मिला रखी होती है। उसे पीते ही लियान भी बेहोश हो जाती है तो जेंग रूम बंद करके वहाँ से चला जाता है। इधर किन युवान को पूरी साजिश समझ आ चुकी थी, इस पर वो लियान को ढूंढता है और फिर लियान के रूम में वो नियान सिंह को सुला देता है और नियान सिंह के रूम में लियान को ले आता है। इधर जैंग एक बंदे को लियान के रूम का पता बताते हुए उस रूम में जाकर उस रूम में मौजूद लड़की का रेप करने के लिए कहता है, जिस पर वो बंदा तुरंत उस रूम में पहुंच जाता है। थोड़ी देर में लेडी सिंह सारी भीड़ को इकट्ठा करके नियान सिंह के रूम में लेकर आती हैं, पर यहाँ तो लियान किन युवान के गोद में सर रखकर सोई हुई होती है। ये देखकर वो हैरान होती हैं। तभी बगल वाले रूम से वही बंदा निकलता है जिसे जैंग ने भेजा था। वो इतनी सारी भीड़ देखकर वहाँ से भाग जाता है। तभी लेडी सिंह उस रूम में जाकर देखती हैं तो वहाँ उनकी बेटी होती है। ये देखकर वो शॉक्ड हो जाती हैं। नियान सिंह उन्हें देखकर रोते हुए वहाँ से चली जाती है। इसी के साथ ये पार्ट एंड होता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि किन युवान गुस्से में जैंग के पास जाता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को बेहोशी की दवा पिलाने की। जैंग किन युआन का ये रूप देखकर डर जाता है। स्नेक डीमन उसे पैरालाइज करके वहां से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम चेन मुफान को देखते हैं, जो कि अब ठीक हो चुका था। वो जॉम्बी मॉन्स्टर को एक बार फिर से टोना टोटका करके बुलाता है और किन युआन से बदला लेने के लिए हेल्प मांगता है। इस पर जॉम्बी मॉन्स्टर उसे कोई जवाब नहीं देता। इस पर चेन मुफान अपने कुछ सोल्जर्स को लेकर किन युआन के घर जाता है, जहां किन युआन बैठा चाय पी रहा होता है। वो जैंग को कुछ ड्राई फ्रूट्स ऑफर करता है, जिसे वो उसके आगे फेंक देता है और उसे उठाने के लिए कहता है। इस पर जैंग को गुस्सा आता है और वो अपने सोल्जर्स को किन युआन को शूट करने का ऑर्डर देता है और सोल्जर्स उसे शूट करते। इसके पहले किन युआन अपने स्नेक पावर से जमीन पर गिरे ड्राई फ्रूट्स को एज अ बुलेट यूज करके उन सभी को मार देता है। ये देखकर चेन मुफान डर जाता है और वहां से चला जाता है। इधर सेन फैमिली की एक मेड को अपने बैकयार्ड के फॉरेस्ट में नियान सिंह की डेड बॉडी मिलती है, जिसका चेहरा पूरी तरह से बिगड़ा हुआ होता है। वो जाकर ये बात लेडी सिंह को बताती है। नेक्स्ट डे सभी लोग नियान सिंह की डेड बॉडी के पास इकट्ठा होते हैं। लेडी सिंह का रो रो कर बुरा हाल होता है। लियान भी नियान सिंह की डेड बॉडी को देखती है, उसे कुछ सस्पिशियस सा लगता है। इस पर वो उसी जगह जाती है जहाँ नियान सिंह की डेड बॉडी मिली थी। यहाँ पहुंचकर वो उसकी मौत के बारे में पता लगाने की कोशिश करती है। तभी उसे डोली ले जाते हुए वही लोग दिखते हैं जिसे उसने पहले भी जंगल में देखा था। वो लोग भी उसे एक बार फिर से देख लेते हैं और उसे डोली के अंदर समन करके एक जगह ले जाते हैं जहाँ एक इनोच मॉन्स्टर होता है, जो कि वर्जिन गर्ल्स के ब्लड को पीता था ताकि वो अमर हो सके। वो लियान को मारकर उसका भी ब्लड पीने वाला होता है। तभी वहाँ टाइम पर जॉम्बी मॉन्स्टर आ जाता है और उस इनोच मॉन्स्टर को उसके साथियों समेत एक ही वार में खत्म कर देता है। ये सब देखकर लियान वहां से भागने लगती है। तभी वह स्नेक डीमन आ जाता है और जॉम्बी मॉन्स्टर को लियान से दूर करता है। इसके बाद वो जॉम्बी मॉन्स्टर से फाइट करता है और जॉम्बी मॉन्स्टर उस पर भारी पड़ता है और उसे चकमा देकर लियान को लेकर वहां से चला जाता है। ये देखकर हमारा स्नेक डीमन जख्मी होने की वजह से वहीं गिरकर बेहोश हो जाता है। यहाँ हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ हमें ये पता चलता है कि जॉम्बी मॉन्स्टर कभी ड्रैगन एम्परर हुआ करता था और हेवन में रहता था, जहाँ लियान उसकी लवर थी। दोनों एक साथ बहुत खुश थे और ड्रैगन एम्परर अपने काम में बिजी रहने की वजह से लियान को ज्यादा टाइम नहीं दे पाता था। इससे परेशान होकर लियान ग्रीन लोटस लेने जाती है ताकि वो उसे ड्रैगन एम्परर का एक कॉपी क्रिएचर बना सके। ग्रीन लोटस का पहरा देने वाला एंजल उसे ग्रीन लोटस देने से मना करता है तो वो उसे बेहोश करके ग्रीन लोटस ले आती है। वो ग्रीन लोटस से ड्रैगन एम्परर जैसा दिखने वाला एक क्लोन बनाती है, जिसे दिखाने के लिए वो ड्रैगन एम्परर को लेकर आती है।
जिसे देखकर वो घबरा जाता है और लियान को समझाता है कि ग्रीन लोटस क्रिएचर बनाकर हीवन में रखना एक क्राइम है। हीवन के लोगों को अगर ये बात पता चलेगी कि तुमने ग्रीन लोटस को उखाड़ लिया है तो वो बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे और इस गुनाह के लिए तुम्हें सजा देंगे। और लियान कहती है कि मुझे ये चाहिए, मैंने इसे बनाया है, मैं इसे खत्म नहीं कर सकती। इस पर लियान की जिद को देखते हुए ड्रैगन एम्परर अपने सोल का आधा हिस्सा ग्रीन लोटस क्रिएचर की बॉडी में डाल देता है, जिससे हमारे स्नेक डीमन बनकर तैयार हो जाता है। अब ड्रैगन एम्परर आराम से अपने काम में बिज़ी रहते हैं और लियान उसकी सोल के आधे हिस्से के साथ, यानी कि स्नेक डीमन के साथ बिज़ी रहती है। सभी अपनी अपनी लाइफ में खुश होते हैं, पर हीवन के लोगों को इस बारे में पता चल जाता है और वो लियान और स्नेक डीमन पर बिजली गिरा देते हैं, जिससे वो दोनों मरने लगते हैं। तभी ड्रैगन एम्परर आकर आसमान से गिर रही बिजली को संभालते हैं और स्नेक डीमन से लियान को रीइंकार्नेशन बेल में ले जाने को कहते हैं। स्नेक डीमन तुरंत लियान को लेकर रीइंकार्नेशन बेल में जाता है, जहां वो लियान को बताता है कि अब वो अर्थ पर जाकर ह्यूमन फॉर्म में जन्म लेगी और उसे फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो बहुत जल्द उसके लिए वहां आएगा और उसे प्रोटेक्ट करेगा। इसके बाद सीन काफ़ी टाइम बाद का शिफ्ट होता है, जहां हमें पता चलता है कि लियान ने एक प्रिंसेस के रूप में जन्म लिया था। स्नेक डीमन जनरल बनकर वहां जाता है और उसे अपने साथ भगा लाता है। किंग के सोल्जर्स प्रिंसेस को छुड़ाने के लिए आते हैं तो वो उन सभी को मार डालता है। फिर वो लियान से शादी कर लेता है और तभी वहाँ ड्रैगन एम्परर पहुँचता है। वो अब स्नेक डीमन से जेलस फील करता है। वो लियान को अपने साथ ले जाने के लिए आया था। इस पर स्नेक डीमन कहता है कि लियान किसके साथ रहना चाहती है, इसका फैसला लियान खुद करेगी। तभी हीवन से लियान के ऊपर फिर से बिजली गिरती है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। इस पर ड्रैगन एम्परर उसे लेकर एक बार फिर से रीइंकार्नेशन बेल की तरफ़ जाता है। इधर स्नेक डीमन को हीवन से आती हुई एक आवाज़ सुनाई देती है, जिसमें हीवन के गॉड्स ने मिलकर उसे मासूम लोगों के कत्ल के जुर्म में हेल में जाने का ऑर्डर सुनाया होता है। इस पर स्नेक डीमन को हेल में जाना पड़ता है। इधर ड्रैगन एम्परर लियान को रीइंकार्नेशन बेल की हेल्प से दोबारा जन्म लेने के लिए अर्थ पर भेज देता है और खुद भी अपनी ड्रैगन एम्परर वाली पोस्ट छोड़कर लियान को प्रोटेक्ट करने के लिए गोल्डन मास्क वाला जॉम्बी बनकर अर्थ पर चला जाता है। इसके बाद सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है। जॉम्बी मॉन्स्टर यानी कि ड्रैगन एम्परर पूरी कहानी बताकर लियान का प्यार हासिल करने की कोशिश करता है, पर लियान उसे एक थप्पड़ जड़ देती है, क्योंकि वो समझ गई थी कि स्नेक डीमन को उसने जेलसी में आकर पकड़वाया था और हेलमेट डलवाया था। लियान के रिजेक्शन पर ड्रैगन एम्परर को गुस्सा आता है और वो उसे बाहर लाकर एक बार फिर से डेथ वर्ल्ड का डोर ओपन करता है और कहता है कि इस बार जब तुम मरकर दोबारा जन्म लोगी तो तुम पूरी तरह से मेरी रहोगी। इतना कहकर वो उसे उस डोर के अंदर फेंक देता है। तभी स्नेक डीमन आकर उसे पकड़ लेता है और ड्रैगन एम्परर से कहता है कि तुम लियान के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो।
इस पर ड्रैगन एम्परर कहता है कि जो कुछ भी हो रहा है वो सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है, तुम्हारी वजह से ही वो इस पुनर्जन्म के चक्कर में पड़ी है। तभी वहाँ मौजूद चेन मुफान अपने सोल्जर से स्नेक डीमन पर फायर करने के लिए कहता है तो सभी एक साथ उस पर फायर करते हैं, जिस पर लियान उसके हाथ से छूटकर डेथ वर्ल्ड में चली जाती है। इस पर स्नेक डीमन भी उसके पीछे डेथ वर्ल्ड में जाता है। लियान उसे वहाँ देखकर खुश हो जाती है और उसे गले से लगा लेती है। इसके बाद वो लियान को लेकर जेड एम्परर और हेवन लॉर्ड के पास जाता है। हेवन लॉर्ड उसे देखकर उसे ड्रैगन एम्परर समझते हैं। स्नेक डीमन उनसे अपनी और लियान की शादी की प्रिपरेशन करवाने को कहता है, जिस पर वो सारा इंतजाम कर देते हैं। स्नेक डीमन और लियान शादी करते हैं। इसके बाद वो लियान को लेकर वापस अर्थ पर आता है। ये देखकर ड्रैगन एम्परर जल भुन जाता है और उस पर हमला कर देता है। दोनों में घमासान फाइट होती है। तभी आसमान से जोरों की बिजली कड़कती है और डेथ वर्ल्ड की डोर से हेवन एम्परर की जेड सील अपीयर होती है, जिसे जैक तुरंत जाकर ले लेता है। वो सील जैक को एक व्हाइट हेयर वाले पावरफुल गॉड में कन्वर्ट कर देती है। इस पर वो सभी लोगों से अपने आगे झुकने को कहता है और लियान से कहता है कि अब मैं तुम्हें अपनी कॉन्क्यूबिन बनाऊंगा, कोई भी तुम्हें मुझसे नहीं बचा पाएगा। इस पर स्नेक डीमन और ड्रैगन एम्परर उस पर एक एक करके हमला करते हैं और दोनों ही उसका मुकाबला नहीं कर पाते। ये देखकर लियान किन युआन के असिस्टेंट के हाथ से गन लेकर जेड सील पर शूट करती है, जिससे सील तो टूट जाती है पर जैंग नहीं मरता। इस पर स्नेक डीमन और ड्रैगन एम्परर दोनों अपनी अपनी सोल और बॉडी एक दूसरे में मर्ज करने की सोचते हैं ताकि वो जैंग को खत्म करके लियान को दोबारा उसके घर पहुंचा सके। वो दोनों खुद को एक दूसरे में मर्ज करके लियान और जैंग को रीइंकार्नेशन बेल की हेल्प से हेवन में पहुंचा देते हैं, जहां लियान अपने पावरफुल अवतार में आती है और जैंग को मारकर खत्म कर देती है। ये सीन यही कट होता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि लियान की नींद खुलती है तो वो घबरा कर उठती है। वो अपने बगल में किन युआन को देखती है। वो उसे बताता है कि कल रात पार्टी में तुमने बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली थी और मेरे पास आकर तुम बेहोश हो गई थी, जिस वजह से मुझे मजबूरन तुम्हें अपने घर लाना पड़ा। अब लियान को ये रियलाइज होता है कि जो नॉवेल उसने लिखी थी वो बस उसकी इमेजिनेशन ही नहीं थी, बल्कि उसकी प्रीवियस लाइफ की स्टोरी थी। वो खुश होकर किन युआन को गले से लगा लेती है। यही इस स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। मुझे पता है कि ये स्टोरी काफ़ी कंफ्यूजिंग है और मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आई होगी। बात करें स्नेक डीमन और ड्रैगन एम्परर की तो वो दोनों हमेशा से एक ही थे, बस उनके अवतार दो हो गए थे। लास्ट में उन्होंने एक दूसरे से खुद को मर्ज कर लिया और फिर वो दोनों लास्ट सीन में किन युआन बनकर लियान के सामने हैं। बात करें स्टोरी लाइन की तो सैमुअल और लिलिथ के सारे ड्रामों की स्टोरी लाइन एक जैसी ही होती है। शायद इनका स्क्रिप्ट राइटर सूखा नशा करके लिखता है। खैर, आपको ये ड्रामा कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं लिलिथ और सैमुअल के नेक्स्ट ड्रामे के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.